नमस्कार भाइयों, dadadolhadairyfarm परिवार में फिर से आपका स्वागत है। ये आपका dadadolhadairyfarm परिवार मैडा गांव जिला व तहसील चरखी दादरी हरियाणा में है। सबसे पहले वंदे गौ मातरम। गौ हमारी पूजनीय माता है, जन्म जन्म से नाता। राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय गौ माता, जय गोपाल। भाइयों, जो अपने इस परिवार के साथी हैं, पहले से जो जुड़े हुए हैं, उनका तहे दिल से धन्यवाद। और जो नए भाई पहली बार वीडियो देख रहे हैं वो चैनल को अक्सर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी वीडियो को दोस्तों तक शेयर करें, ताकि आप अच्छी से अच्छी गौमाताओं की दोस्तों तक जानकारी दे पाएँ। और एक वीडियो माध्यम मात्र होता है जो आप तक जानकारी पहुंचाता है। अपने हाथों से, आंखों से जांचे परखे। अगर कोई भाई लेने का इच्छुक होता है तो कहीं से भी वीडियो निरंतर गौमाताओं की देखना भी एक गोभक्ति ही कहलाता है, गोप्रेम ही कहलाता है। तो चलिए भाइयों, आज एक शुद्ध हरियाणा नस्ल की गौमाता जो बिल्कुल शुद्ध प्योर हरियाणा जिसको हम कह सकते हैं, इसकी पहचान भी मैं बताऊंगा। दूध की तरह से सफेद और इसका स्वभाव जो शांत स्वभाव है वो आप देख सकते हैं। चाहे छोटा बच्चा ही क्यों ना हो, वो भी निरंतर गोमाता के साथ स्नेह कर सकता है। इस गोमाता ने तीसरी बार अपने बेटे को जन्म दिया दो दिन पहले। कदकाठी से, चाल ढाल से, रंग रूप से आप देख सकते हैं, साइड में छोटे छोटे सींग और जो गोमाता है, थनों की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं इतना अच्छा डिस्टेंस जिसको गैप कहते हैं, कहीं कहीं ढूंढने से मिलता है। हरियाणा नस्ल के अंदर नाभि न के बराबर होती है।
एक बार बाहर जा रहा था दस मिनट।
गोमाता में नाभि हरियाणा नस्ल में न के बराबर होती है, मानो होती ही नहीं। गलकंबल पतला व छोटा, लंबी गर्दन, और ये जो हम्प है ये अगले पैरों की सीध में बिल्कुल बराबर की होना चाहिए।
हरियाणा नस्ल की जो पहचान होती है। और माथे पर हल्का सा पोल की तरह से बीच में दिखाई देता है, ये हरियाणा नस्ल की पहचान होती है। अगर हम इस गौ माता को पीछे से कवर करते हैं, मैं कहना चाहूँगा तो आप देखें, पुट्ठा जिसको बोलते हैं, पीठ, बहुत शानदार बनावट। ऐसे जो पुट्ठे की ये जो है पोजीशन, ये गोमाता का बहुत शानदार पीछे की तरफ ढलान और ऐसे गोल आकार में, ये देख सकते हैं इस शेप में। पतले जो गोमाता के चरण होते हैं पिछले, ये इस शेप में होंगे, नीचे से बिल्कुल पतले नुमकार, जो हरियाणा नस्ल का प्रतीक होता है। मूत्र मार्ग बिल्कुल छोटा व पतला होता है हरियाणा नस्ल का, आप देख सकते हैं। दूध की अगर बात करें तो इस गोमाता ने दूसरी बार में चौदह से पंद्रह लीटर दूध निकाला हुआ है। अब जब ये अपने पीक पॉइंट पर आएगी तो हम गोमाता से सोलह सत्रह तक की उम्मीद करते हैं, बाकी हमारी सेवा भाव पे होता है। भाइयों, कहने को तो बहुत कुछ होता है, लेकिन गोमाताओं के अंदर जितना शांत स्वभाव होता है उतना ही उसको अच्छा माना जाता है, जितना शांत स्वभाव हो। वैसे तो हमारे ऊपर होता है, हम जितना लगाव करेंगे तो उस हिसाब से गौमाता हमारे को भी सहन करेगी, लेकिन एक ममता जो शांत स्वभाव में देखने को मिलती है, मानो हम गौमाता से दूर नहीं हो सकते। इस गौमाता की सौ परसेंट इस बात की गारंटी है कि इसका बिल्कुल प्योर शांत स्वभाव और दुहाई की जो बात करें तो शानदार दुहाई, कोई भी चाहे आदमी, लेडीज या बच्चा छोटा, कोई भी दुहाई कर सकता है। ये हम कहेंगे कि हमारे लिए एक साक्षात वरदान होता है गौ माता का। और इस गौ माता का तो स्पेशल एक जो हमारे घर के आंगन में जो चरण है वो बहुत ही शुभ और हमारे लिए हम भाग्यशाली हैं कि इस गौ माता ने आपके अपने dadadolhadairyfarm में चरण रखे। आपके dadadolhadairyfarm में हरियाणा, राठी, साहिवाल, थारपारकर, गिर, चोलिस्तानी, गद्री इत्यादि जो मूल भारतीय नस्ल की गौ माताएं होती हैं वो रहती हैं। इन गौ माताओं के दूध से मिठाइयां तैयार की जाती हैं शुद्ध आपके ही अपने dadadolhadairyfarm में, इन्हीं के घी द्वारा, इन्हीं के दूध द्वारा और देसी गुड़ शक्कर जो खांड होती है उसके द्वारा। आने वाली दीपावली के ऊपर जो भाई लेने के इच्छुक हैं वो हमसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं, चेक भी कर सकते हैं। अगर कहीं पर आपको हमारी प्रोडक्ट जो घी, दूध, मिठाई की जांच की आवश्यकता पड़े तो हम निसंकोच कराने को तैयार हैं। तो भाइयों, आपने इतना कीमती समय दिया, हमें इतना समय दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो में निरंतर बने रहे। अगर किसी वीडियो के माध्यम से आपके दिल को किसी भाई के ठेस पहुंची हो तो उसके लिए माफ़ी चाहेंगे। हम प्रयास करेंगे कि अच्छी से अच्छी आपको जानकारी दें और अच्छे से अच्छा गौ माताओं पर जो कार्य करें। तो वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद मित्रों, धन्यवाद साथियों, धन्यवाद। जय गौ माता, जय गोपाल।